तो दोस्तों, हाल ही में हमारी वायुसेना के द्वारा एक एक्सरसाइज को कंडक्ट किया गया। आप सब लोगों को इसके बारे में कुछ मीडिया आर्टिकल्स के माध्यम से जानकारी मिल चुकी होगी कि हमारी वायुसेना ने अपने S four hundred air defence system को लेकर के एक जो सिमुलेशन एक्सरसाइज है उसको यहाँ पर कंडक्ट किया और इसके दौरान में भारत को जो रिजल्ट मिले हैं ये डेफिनेटली हमने जो एक्सपेक्टेशन रखी थी उनके अनुसार मिले हैं। और साथ ही साथ यहाँ पर भारत ने जिस रिस्क के ऊपर S four hundred air defence system को लिया है तो उसके अगेंस्ट में हमको डेफिनेटली जो बड़ा रिवॉर्ड है वो यहाँ पर दिया गया है। तो हम यहाँ पर किस रिस्क और साथ में किस रिवॉर्ड के बारे में बात कर रहे हैं उसके बारे में भी हम सब लोग इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। और साथ में इस एक्सरसाइज के दौरान में जो आंकड़े सामने निकल करके आए हैं S four hundred air defence system की इफेक्टिवनेस के, उसके बारे में भी इस वीडियो के अंदर डिस्कस किया जाएगा। लेकिन दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी लोग वीडियो को लाइक करके comment सेक्शन में जा करके जय हिंद comment कर दीजिएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले आप सब लोगों को याद होगा कि हमने रशिया से S-400 की जो पांच रेजिमेंट है इनको अपनी वायुसेना के लिए ख़रीदा और क्योंकि यहाँ पर पाकिस्तान और साथ में चाइना दोनों के पास में न्यूक्लियर बैलिस्टिक मिसाइल्स मौजूद है, चाइना आने वाले समय में हाइपरसोनिक वेपन्स को भी अपने बेड़े के अंदर शामिल कर लेगा। ये पहले से अच्छे खासे नंबर के अंदर जो स्टेल्थ ड्रोन्स और साथ में फाइटर जेट्स हैं उनको इस्तेमाल करते हैं। साथ ही साथ चाइना के पास में आने वाले समय में दो दो स्टेल्थ फाइटर जेट हो जाएंगे और जल्द ही इनके द्वारा सिक्स जनरेशन के जो फाइटर जेट्स हैं उनके ऊपर भी काम शुरू कर दिया जाएगा। तो इस केस में डेफिनेटली भारत को अपनी जो सुरक्षा है उसको काफ़ी ज़्यादा मजबूत करने की आवश्यकता थी। तो ऐसे में हमने अमेरिका और साथ में यूरोपियन कंट्रीज़ के खिलाफ जाते हुए S-400 को प्रोक्योर किया, जहां पर यूएसए ने भारत का भी काफ़ी ज़्यादा विरोध किया था। लेकिन दोस्तों, इसके बाद में हमको जो रिवॉर्ड मिला है उसके बारे में भी मैं अब आप सब लोगों को बताता हूं। तो सबसे पहले यहां पर हमारी वायुसेना ने भले ही एक सिमुलेशन के दौरान में अपनी इस एक्सरसाइज को कंडक्ट किया है, लेकिन हमने जो अपने फाइटर जेट है तो इनको एक प्रकार से दुश्मन के फाइटर जेट के तौर पर रखा, जिसमें Rafale, S U thirty M K I, MiG twenty nine, U P G जैसे एडवांस फाइटर जेट्स थे। तो इन फाइटर जेट के एक पूरे पैकेज को जो S four hundred air defence system है तो इस सिमुलेशन एक्सरसाइज के दौरान में इसने मार गिराया और इस पैकेज के अंदर आप सब लोगों को डेफिनेटली डिसेंट नंबर में जो फाइटर जेट्स हैं वे देखने को मिलेंगे। और 80% जो फाइटर जेट्स थे तो उनको वेरी लॉन्ग रेंज से जो S-400 है इसने इंटरसेप्ट करने में सफलता को हासिल किया। इसके बाद में जो बाकी के 20% फाइटर जेट हैं तो उनको कहीं ना कहीं पीछे हटना पड़ा, क्योंकि इतनी लॉन्ग रेंज से ही जब इंटरसेप्ट होने के बाद ये फाइटर जेट अपनी जो कैपेबिलिटीज़ है उनका इस्तेमाल करते हुए S-400 के खिलाफ नहीं जा पा रहे हैं। तो ऐसे में ये जितना ज़्यादा इसकी क्लोज रेंज में जाएंगे तो वहाँ से S-400 के सामने टिकना ये और ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा।
तो यहाँ से आप आइडिया लगा सकते हैं कि भारत को किस प्रकार का जो रिवॉर्ड है वो S-400 air defence system को खरीद करके मिला है, जहाँ पर इस प्रकार की जो कैपेबिलिटीज़ है ये हमारी वायुसेना के पास में आ चुकी है। इसके बाद में एक और जो न्यूज़ है वो पब्लिक मीडिया के अंदर रन की जा रही है कि जो यूक्रेनियन हैकर्स है तो इन्होंने S-400 जो एयर डिफेंस System है तो इसको हैक करके इसके जो डॉक्यूमेंट्स है उनको पब्लिक कर दिया है। तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं ये जो बात है ये सच है और इससे भारत को थोड़ा डैमेज भी हुआ है, क्योंकि इससे जो एनिमी कंट्रीज़ है उनको कहीं ना कहीं प्रिपेयर करने के लिए जो समय है वो यहाँ पर मिल जाता है और काफ़ी सारे एविडेंस भी उनके पास आ जाते हैं। लेकिन ये इतनी बड़ी भी चिंता की बात नहीं है, क्योंकि सबसे पहले भारत के द्वारा जब S-400 air defence system को ख़रीदा गया था तो उस समय से ही ये बात पब्लिक के अंदर है कि सबसे पहले हमने पाँच जो S-400 air defence system है इनको ख़रीदा है। इसके बाद में भारत एम टी सी आर का मेंबर भी है, जिसके कारण हमको 400 किलोमीटर तक मार करने लायक जो मिसाइल है वे भी सप्लाई की गई है। तो इन सब के चलते यहाँ पर पहले से कहीं ना कहीं हर कोई भी इंसान आइडिया लगा सकता है कि भारत के पास में इस S-400 air defence system के कितने कंपोनेंट्स और साथ में रडार System, सब सिस्टम्स मौजूद है, क्योंकि एक रेजिमेंट के अंदर कितने System होते हैं ये जो डाटा है ये पहले से पब्लिक डोमेन के अंदर मौजूद है। हर कंट्री के द्वारा इसको मॉडिफाई करके थोड़ा सा अलग किया जा सकता है और यही जो अपग्रेड हर कंट्री के द्वारा किया जाता है इसी को सीक्रेट रखा जाता है। लेकिन अब ये भी कहीं ना कहीं थोड़ा जो डाटा है ये पब्लिक डोमेन के अंदर आ चुका है। तो दोस्तों ओवरऑल इस सारी डेवलपमेंट के बाद में अब आप सबको क्या लगता है comment सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और डेफिनेटली यहाँ पर S-400 भारत के लिए एक काफ़ी ज़्यादा कारगर System है और आने वाले समय में भी ये काफ़ी ज़्यादा जो डिफेंसिव कैपेबिलिटीज़ हैं लॉन्ग टर्म में भारत के लिए बनाए रखेगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।